Hi, welcome back to our channel codingxpert. Myself Mahesh Kumar Kumawat. I hope all of you are well and good. और आज के वीडियो में अपन देखेंगे UIButton कैसे डिजाइन किया जाता है और ये होता क्या है और इसका कब यूज़ किया जाता है और UIButton को स्टोरी बोर्ड से कैसे डिजाइन किया जाता है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और लॉन्च करते हैं Xcode। File पे जाइए, न्यू पर जाइए, then project पर क्लिक कीजिए, प्लेटफॉर्म सेलेक्ट कर लीजिए, iOS app select कर लीजिए, then next पर क्लिक कीजिए। जो भी आपका प्रोजेक्ट है उसका नाम दे दीजिए। अपन बटन बना रहे हैं तो बटन स्टोरी बोर्ड से बना रहे हैं तो स्टोरी बोर्ड, तो ये प्रोजेक्ट का नाम हो गया। Then next पर क्लिक कर दीजिए। जिस भी फोल्डर में आपको प्रोजेक्ट सेव करवाना है वो फोल्डर सेलेक्ट कर दीजिए। उसके बाद में क्रिएट पर क्लिक कर दीजिए। आपका प्रोजेक्ट क्रिएट हो चुका है। तो चलिए स्टोरी बोर्ड में चलते हैं। ये अपना ये स्टोरी बोर्ड आ गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और उससे पहले देखते हैं अपन कि UIButton क्या होता है। एक्चुअल में बटन जो है वो आपने कई मोबाइल एप्लीकेशंस में देखा होगा कि जैसे लॉगिन स्क्रीन पर यूज़र नेम पासवर्ड एंटर करने के बाद में अपन लॉगिन बटन प्रेस करते हैं, तो वो लॉगिन बटन होता है, उसका पर्पज़ होता है कि यूज़र को एप्लीकेशन के अंदर लॉगिन करवाने का। जो बटन पर अपन नेम देते हैं वो फंक्शनलिटी के अकॉर्डिंग देते हैं कि उसकी फंक्शनलिटी क्या है, उस ताकि यूज़र समझ सके कि वो जो क्या ये बटन जो है वो क्या ऑपरेशन परफॉर्म करेगा। जैसे साइन अप की स्क्रीन है तो वहाँ पर कुछ फील्ड्स होते हैं, then user को साइन अप करना होता है, तो अपन वहाँ पे जो बटन का टेक्स्ट होता है वो क्या देते हैं, साइन अप का, ताकि यूज़र समझ सके कि ये क्या ऑपरेशन परफॉर्म करना है, मतलब इस बटन का क्या यूज़ है, क्या ऑपरेशन ये परफॉर्म करेगा। तो एक्चुअली में बटन हुआ क्या कि जब यूज़र को एक इन्फॉर्मेशन दे रहा है उस पर क्या ऑपरेशन परफॉर्म करवाना है यूज़र से इनपुट लेके। तो जब भी यूज़र किसी बटन पे टैप करता है तो एक एक्शन कॉल होता है और वहाँ पर कुछ बैकग्राउंड का जो कस्टम कोड होता है वो एग्जीक्यूट होता है, उससे रिलेवेंट इंफॉर्मेशन प्रोसेस करता है, then आपको वो ऑपरेशन परफॉर्म करके देता है। तो बटन एक्चुअल में क्या है, यूज़र से इनपुट ले रहा है और उसके बाद में कुछ ऑपरेशन परफॉर्म करके आपको आउटपुट दे रहा है। तो अपन स्टोरी बोर्ड से बटन डिजाइन करते हैं। तो प्लस पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपके पास में ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आप बटन सेलेक्ट कर लीजिए। बटन सर्च करोगे तो आपके पास में काफ़ी सारे बटन के टाइप्स आ जाएंगे। तो ये बटन अपन ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं, यहाँ से कंस्ट्रेंट सेट कर लेते हैं इसके।
20 20 राइट से मार्जिन, 100 टॉप से मार्जिन, और जो हमारी विड्थ है वो डिफ़ॉल्ट रह जाएगी अकॉर्डिंग टू जो भी लेफ्ट एंड राइट में मार्जिन छोड़ने के बाद में। और हाइट ले लेते हैं अपन 45 फिक्स। एड पे क्लिक कर देते हैं, एंटर प्रेस कर दीजिए तो आपके कंस्ट्रेंट सेट हो जाएंगे। Then button का नाम दे दीजिए आप, जैसे अपन यहाँ पे सबमिट दे रहे हैं तो सबमिट नाम दे देते हैं। अब इसकी जो बटन की प्रॉपर्टीज़ है स्टोरी बोर्ड से कैसे सेट की जाती है वो देख लेते हैं, और अपन ने प्रोग्रामेटिकली बटन कैसे क्रिएट करते हैं और उसके प्रॉपर्टीज़ कैसे सेट करते हैं उसके लिए ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं मैं। तो यहाँ पे आपको आई बटन पे वीडियो का लिंक दिख रहा होगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, तो आप वहाँ पे जाके वो वीडियो विजिट कर सकते हो और प्रोग्रामेटिकली UIButton कैसे डिजाइन किया जा सकता है वो आप सीख सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपन। तो जो पहली प्रॉपर्टी है वो टाइप है, और बटन के टाइप्स कौन कौन से होते हैं? कस्टम होता है, सिस्टम होता है, detail disclosure, info light, info dark, add contact, close. तो ये जो भी है बटन के टाइप्स है, जैसे आप कस्टम करोगे तो यहाँ पे आप उसके अकॉर्डिंग जो है कस्टम के प्रॉपर्टीज अप्लाई कर सकते हो, और सिस्टम करते हो तो सिस्टम के उस डिफ़ॉल्ट्स वगैरह जो भी प्रॉपर्टीज़ है वो इनबिल्ट रहती है। इसके अलावा जैसे डिटेल डिस्क्लोजर में आप जैसे कहीं पे भी इंफॉर्मेशन शो करवाते हो तो ये एक तरह से आई बटन, जैसे आप यूट्यूब में भी देखते हो या कई एप्लीकेशंस में देखते हो कि किसी भी टेक्स्ट के साथ में जैसे कुछ और इन्फॉर्मेशन वहीं पर देखनी है तो और इन्फॉर्मेशन शो करने के लिए अपन डिटेल डिस्क्लोजर का यूज़ करते हैं। तो ये जो आई का बटन इसके साथ में टेक्स्ट के साथ में ऐड हो जाता है। आप इसको टेक्स्ट को अगर हटा भी दोगे तो यहाँ पे ओनली आई बटन आएगा। ये मोस्टली तो यूज आता है जहाँ पर आपको कुछ टेक्स्ट से रिलेवेंट हिंट दी हुई होती है कि ये चीज़ ये फील्ड है, जैसे पासवर्ड है तो उसमें किस टाइप का फॉर्मेट आपको पासवर्ड के लिए एंटर करना है, तो वहाँ पर आप आई बटन पे क्लिक करके वो फॉर्मेट देख सकते हो। और भी कई ऐसे मतलब इन्फॉर्मेशन होती है जो हिंट के लिए भी या मोर इन्फॉर्मेशन के लिए भी हम आई बटन का जो डिटेल डिस्क्लोजर बटन है उसका यूज़ करते हैं। Then उसके बाद में इन्फो लाइट, ये भी एक इसका टाइप है, एंड इन्फो डार्क भी इसका टाइप है बटन का। और ऐड कॉन्टैक्ट्स में फ़ोन की कॉन्टैक्ट लाइब्रेरी के अंदर आप जब कॉन्टैक्ट वगैरह ऐड करते हो तो उसके लिए ये यूज़ आता है। ये क्लोज के लिए हो गया। तो यहाँ पर क्या है कि बटन के कुछ टाइप्स दे दिए कि आपको किस टाइप के चाहिए बटन, तो आप उसके अकॉर्डिंग फंक्शनलिटी के अकॉर्डिंग इस यहाँ से डायरेक्टली ले सकते हो ताकि आपको कोई एडिशनल एफर्ट नहीं लगाना पड़े।
अब इसके बाद में दोस्तों स्टाइल देख लेते हैं। स्टाइल आपके पास में होती है डिफ़ॉल्ट, प्लेन, ग्रे, टिंटेड और फील्ड। इसके लिए दोस्तों क्या बेसिकली अपन डिफ़ॉल्ट रखते हैं स्टाइल। और यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे डिफरेंट अपन ने बटन सर्च किया था, जब अपन ने यहाँ पे बटन सर्च किया था तो यहाँ पे कुछ और बटन्स भी आ रहे थे, जैसे बटन, ग्रे बटन और टिंटेड और फील्ड बटन्स। तो इनमें फ़र्क कुछ नहीं है, सिर्फ इसका स्टाइल का ही फ़र्क है और इसके अलावा कोई डिफरेंस नहीं है इनमें। तो जैसे आप अगर ये वाला बटन लेते हो नॉर्मल, तो इसके अंदर आपके सब पास में कोई भी बैकग्राउंड कलर वगैरह ऐसी कोई चीज़ नहीं आएगी, ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड बटन आता है। जैसे अपन ने यहाँ पे लिया था, एक और ले लेता हूँ मैं और आपको दिखा देता हूँ इनमें तीनों चारों में क्या फ़र्क है और इसकी स्टाइल का इन बटन्स में क्या डिफरेंस है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये अपना था नॉर्मल बटन, ये अपना ग्रे बटन है। ग्रे बटन में सिर्फ बैकग्राउंड ग्रे हो जाएगा और इसके अलावा कोई डिफरेंस नहीं है। जो बाकी नॉर्मल बटन की प्रॉपर्टीज़ वगैरह है, एक्शंस है, वो सेम वैसे के वैसे ही वर्क करेगा। और इसके अलावा अपने पास में टिंटेड बटन है, तो ये वाला अपना टिंटेड बटन है। टिंटेड बटन में जो भी आप टिंट कलर दोगे उसके अकॉर्डिंग उसका बैकग्राउंड कलर चेंज हो जाएगा। तो ये आपका टिंटेड बटन हो गया। और इसके अलावा फील्ड बटन, ये क्या है, जो फील्ड बटन है ये बैकग्राउंड कलर के साथ में फील्ड आता है। कई बार जैसे आपको होता है कि बैकग्राउंड कलर फिल करना है तो उसके लिए आप फील्ड बटन का यूज़ कर सकते हो डायरेक्टली। तो आपको एडिशनली इन बटन्स के बारे में जानने की ज़रूरत नहीं है, इनमें सिर्फ बैकग्राउंड कलर का डिफरेंस है तीनों चारों बटन्स में, ग्रे बटन, टिंटेड और filled button and normal button के अंदर। बाकी प्रॉपर्टीज़ और एक्शंस सेम है, इनमें कोई डिफरेंस नहीं है। तो चलिए अपन नॉर्मल बटन पे आ जाते हैं अपने, और यहाँ पे जो सबमिट बटन टेक्स्ट वापस से अपन एंटर कर देते हैं। ये तो अपनी हो गई बटन की स्टाइल और डिफरेंट टाइप्स के button based on the style. तो इस स्टाइल के बेस पे जैसे अगर मैं इसको प्लेन कर देता हूँ तो ये तो हो गया अपना, मतलब इस पर कोई भी आप स्टाइल वगैरह यूज़ कर सकते हो। ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड के साथ में ये आता है। इसके अलावा ग्रे बटन, ये आपका ग्रे बटन हो गया, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो अपन ने डायरेक्टली ड्रैग एंड ड्रॉप किया था। और ये टिंटेड फील्ड हो गया। अब इसके अलावा जैसे आप देख रहे हो फील्ड, तो ये फील्ड वाला हो गया। तो ये क्या है कि एप्पल ने क्या किया है कि डिफ़ॉल्ट अपने को डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल के बटन ऐड करके ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी में अवेलेबल कर दिए हैं ताकि आप अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग इनका यूज़ कर सको। तो ये तो हो गई अपने स्टाइल। तो इन प्रॉपर्टीज़ के बेस पे आप क्या कर सकते हो, उनके कुछ डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ है वो आप सेट कर सकते हो। तो अपन डिफ़ॉल्ट कर देते हैं इसको वापस से। अब चलते हैं अपन स्टेट कॉन्फ़िगरेशन पे।
तो यहाँ पे इसकी डिफरेंट बटन की स्टेट्स होती है, डिफ़ॉल्ट होती है। जैसे यूज़र ने अगर बटन पे अभी तक क्लिक नहीं किया है तो वो उसकी नॉर्मल स्टेट और उसको डिफ़ॉल्ट स्टेट बोल सकते हैं अपन। Then अगर यूज़र ने टैप कर दिया है उस पर तो क्या होगा, अपना सेलेक्टेड स्टेट एक्टिव हो जाएगा और अगर उस पर टेक्स्ट है बटन पे तो वो हाईलाइटेड सा दिखेगा कुछ टाइम के लिए। और डिसेबल्ड स्टेट अपनी आती है कि उस पर यूज़र कोई ऑपरेशन परफॉर्म नहीं कर सकता है तो वो डिसेबल्ड स्टेट में आते हैं अपने। तो ये बटन के स्टेट्स हो गए। Then title आपके पास में दो होते हैं, प्लेन और एट्रीब्यूटेड। प्लेन और एट्रीब्यूटेड पे अपन ने काफ़ी कुछ देख सके हैं। तो ये तो जैसे आपका प्लेन था, अगर आपको एट्रीब्यूटेड करना है तो यहाँ पे जैसे अगर आपको मान लीजिए 3 कैरेक्टर तो एट्रीब्यूटेड दिखा देता हूँ मैं आपको फिर से। अगर मान लीजिए आपको ये 3 कैरेक्टर्स ही कलर्ड करने हैं तो आप कैसे करोगे? तो यहाँ से आप क्या कर सकते हो, इसका जो भी टेक्स्ट है बैकग्राउंड कलर सेट कर सकते हो, उसके अलावा टेक्स्ट कलर भी सेट कर सकते हो। यहाँ से आप टेक्स्ट कलर सेट कर सकते हो, तो ये आपका टेक्स्ट कलर इस टाइप से चेंज हो जाएगा। तो ये आपके एट्रीब्यूटेड टेक्स्ट हो जाता है। तो एट्रीब्यूटेड टेक्स्ट क्या होता है, एक्चुअल में स्ट्रिंग होती है और डेकोरेटेड स्ट्रिंग जिसको अपन बोल सकते हैं कि स्टाइल में अगर अपने को स्ट्रिंग को दिखाना है तो हम क्या करते हैं, एट्रीब्यूटेड टेक्स्ट उसकी जगह पे यूज़ करते हैं, जहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग उस स्ट्रिंग की कलर और बैकग्राउंड कलर और उसकी फ़ॉन्ट साइज वगैरह इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हो, बोल्ड कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। तो एट्रीब्यूटेड स्ट्रिंग क्या काम में आती है, अपने डेकोरेटेड फॉर्म में अपने को स्ट्रिंग को दिखाने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। तो नेक्स्ट चलते हैं अपन। यहाँ से आप क्या कर सकते हो, बटन पे इमेज सेट कर सकते हो। Then अपन चलते हैं बैकग्राउंड इमेज पे। यहाँ पे आप बैकग्राउंड इमेज ले सकते हो। पहले उसके लिए आपको मेन इमेज हटानी पड़ेगी, ये टाइटल यहाँ से रिमूव कर देते हैं अपन। तो ये बैकग्राउंड इमेज क्या करती है कि जो भी आपका जितने भी फ्रेम, जिस भी साइज का फ्रेम है ना, उस पर क्या करेगी, पूरे पे इमेज ले लेगी बैकग्राउंड के अंदर और उसके ऊपर आप अपना कस्टम टाइटल जो भी आप देना चाहते हो वो दे सकते हो। तो ये इसके लिए बैकग्राउंड इमेज का यूज़ करते हैं अपन। और यहाँ से ये जो इमेज होती है ना, ये मतलब मेन उस पर आती है, तो जितनी साइज़ की आपकी इमेज होगी ना उसके अकॉर्डिंग ही वो इमेज सेट होती है यहाँ पर। तो ये पूरे फ्रेम को कवर नहीं करती, वो अपने रिजोल्यूशन के अकॉर्डिंग इमेज वहाँ पे बटन पे सेट कर देती है। तो ये डिफरेंस है बैकग्राउंड इमेज के अंदर और इमेज के अंदर। इमेज क्या करती है, जो बटन पे जितनी भी साइज़ की इमेज आ रही है वो उतनी ही साइज़ लेगी रिजोल्यूशन के अकॉर्डिंग। बाकी बैकग्राउंड इमेज क्या करेगी, बटन के पूरे बैकग्राउंड पे आ जाएगी फ्रेम के अकॉर्डिंग।
तो ये इनमें डिफरेंस था। Then इसके बाद में जो मोस्ट कॉमनली यूज प्रॉपर्टीज आती है वो अपन देख लेते हैं कौन कौन सी होती है। इसके बाद में जो है टैग, ये अपने यूज आता है जब बटन को आइडेंटिफाई करने के लिए, जैसे आप यूनिकली आइडेंटिफाई करने के लिए आप इसको एक यूनिक नंबर दे दीजिए और उस यूनिक नंबर से आप इसको एक्सेस कर सकते हो। यहाँ से आप बटन को हाइड कर सकते हो, तो ये हाइड हो जाएगा। आप इसको अनचेक कर दोगे तो ये शो हो जाएगा। तो ये बटन की क्या है मेन प्रॉपर्टीज थी जो अपने को जनरली यूज आती रहती है। अब अपन चलते हैं असिस्टेंट एडिटर ओपन करते हैं और इसके अंदर इसका IB action बना लेते हैं। बटन का IB action कैसे बनाते हैं अपन, जो भी हमारा UI control है उस पर राइट क्लिक करते हैं, then जो सेंड इवेंट्स के अंदर टचअप इनसाइड, तो टचअप इनसाइड से ड्रैग एंड ड्रॉप कीजिए। बटन कौन सा था, शेयर का आइकन था, तो इसमें क्या नाम होना चाहिए, शेयर एक्टिविटी। शेयरिंग की जो भी एक्टिविटी होगी वो परफॉर्म होगी। और यहाँ से आप अगर बटन का ऑब्जेक्ट एक्सेस करना चाहते हो तो UIButton पास कर दीजिए, अदरवाइज एनी छोड़ सकते हो। अपने बटन का IB action बन गया है, इसमें प्रिंट करा लेते हैं अपन। तो अब इसको चेक कर लेते हैं रन करा के कि ये IB action काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो अपन इसके लिए सिमुलेटर सेलेक्ट कर लेते हैं, then run करवा देते हैं। तो ये आपकी एप्लीकेशन लॉन्च हो चुकी है। तो बटन पर क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हो नीचे डिबग एरिया के अंदर शेयरिंग आपका प्रिंट हो चुका है, क्योंकि मैंने इस पे क्या दिया था, बटन के IB action पे टेक्स्ट जो प्रिंट करवाया था वो क्या था, शेयरिंग। तो आप देखिए मैं जितनी बार इस पर क्लिक कर रहा हूँ उतनी बार ही शेयरिंग आपके यहाँ पे प्रिंट होता जा रहा है। तो IB action सही से वर्क कर रहा है। तो इस टाइप से अपन क्या है कि बटन स्टोरी बोर्ड के थ्रू डिजाइन कर सकते हैं, उसकी बैकग्राउंड कलर वगैरह, एट्रीब्यूटेड टेक्स्ट, प्लेन टेक्स्ट और उसकी जो भी स्टाइल वगैरह है, कॉन्फ़िगरेशन वगैरह स्टोरी बोर्ड के थ्रू सेट कर सकते हैं। और अगर आपको बटन की साइज़ वगैरह, हाइट विड्थ वगैरह सेट करनी हो तो आप क्या कर सकते हो, साइज़ इंस्पेक्टर पर आइए, इस पर क्लिक कीजिए और then आप यहाँ से बटन का फ्रेम सेट कर सकते हो, हाइट विड्थ वगैरह सेट कर सकते हो। तो ये आपका साइज़ इंस्पेक्टर के अंदर होता है। और इसके अलावा अगर आप जैसे अपन देख चुके हैं कि अपन ने देखा कि बटन्स पे स्टाइल कैसे कॉन्फ़िगर किया जाता है, तो आज की वीडियो में अपन ने सीखा कि UIButton क्या होता है, स्टोरी बोर्ड से इसको कैसे डिजाइन किया जाता है और इसका क्या यूज़ है और इसकी प्रॉपर्टीज़ कैसे सेट की जाती है। और साथ ही साथ अपन ने देखा कि ग्रे बटन, टिंटेड बटन और फील्ड बटन को अपन कैसे डिजाइन कर सकते हैं और बटन के सिर्फ स्टाइल चेंज करके ही अपन ग्रे बटन, टिंटेड बटन और फील्ड बटन को यूज़ कर सकते हैं। I hope आपको आज का टॉपिक समझ में आया होगा। फिर भी अगर आपके कोई डाउट्स है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, मैं उनके आंसर दूंगा, आपको आपके डाउट्स दूर करूंगा। और हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कीजिए जो iOS application development सीखना चाहते हैं, ताकि उनको भी इसका बेनिफिट मिल सके।
और इस कोर्स के कंप्लीशन के बाद में वो भी अच्छी कंपनी में जॉब कर सके और ख़ुद की भी एप्लीकेशन डेवलप करके पैसे फ्रीलांसिंग के थ्रू भी अर्न कर सके। और अगर अभी तक आपने बेल आइकन को प्रेस नहीं किया है तो बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको लेटेस्ट अपडेटेड वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you guys, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर।